क्या आपने कभी सर्च किया है कि आपका चैनल सर्च में आता है या फिर नहीं आता है? क्या आपने कभी ये सोचा कि अगर आपका चैनल सर्च में आए तो आपके चैनल पर व्यूज जितने आ रहे हैं उससे डबल आ सकते हैं? क्या आपने ये सोचा है कि जो आपका चैनल का नाम है सही लिखा हुआ है या गलत है? क्या आपको ये पता है कि चैनल सर्च में लाने के लिए कीवर्ड भी लिखने होते हैं? क्या आपको ये पता है कि कीवर्ड लिखते टाइम आपको कहां-कहां पर ध्यान रखना होता है? अगर नहीं पता है तो इस वीडियो को जरूर देख लेना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका चैनल सर्च में कैसे आएगा, आपके चैनल को सर्च में लाने के लिए मोबाइल पर क्या-क्या सेटिंग आपको अपने करनी है और किस तरीके से काम करना है, और आपको प्रॉपर गाइड करूंगा और आपको पता चलेगा कि आपका चैनल सर्च में कैसे आता है। क्योंकि जब आपका चैनल सर्च में आने लगता है तब आपके चैनल पर अर्निंग होने लगती है, तब आपके चैनल को लोग देखने लगते हैं, तब आपका नाम होता है, आपका ब्रांड बनता है। आप सिर्फ यूट्यूब पर वीडियो बनाकर नहीं बन सकते, आपका अगर ब्रांड बन गया तो आप यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, कहीं पर भी वीडियो बनाएंगे उस नाम का, उस ब्रांड का वैल्यू बन जाएगा। तो चैनल सर्च में लाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आपके चैनल के लिए, क्योंकि ग्रोथ रेट ज्यादा हो जाती है। चलो बिना टाइम वेस्ट किए हुए मैं आपको अपने चैनल पर लेकर चलता हूं। तो मैं सबसे पहले आपको यूट्यूब पर अपने लेकर चलता हूं। यहां पर मैंने सर्च कर रखा है बिकम क्रिएटर। जैसे ही मैं बिकम क्रिएटर सर्च करता हूं आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस ओपन होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा चैनल जो है ये टॉप पर आ रहा है। टॉप पर इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ऊपर एक दूसरे का चैनल किसी का आ रहा है, उसका नाम अलग है, और मेरा चैनल इसलिए यहाँ पर आ रहा है क्योंकि मैंने सिर्फ चार वीडियो डाली है और यहाँ पर ये चैनल मेरा सर्च में आ रहा है। सिर्फ और सिर्फ चार वीडियो अभी तक अपलोड की गई है, राइट। तीन वीडियो लॉन्ग, एक वीडियो शॉर्ट की। अब उसके बाद channel search में मेरा आ रहा है, क्यों कैसे आ रहा है, सिर्फ चार वीडियो से आ रहा है। आपका चैनल कैसे सर्च में आएगा मैं आपको एक्सप्लेन करके समझा रहा हूँ। सबसे पहले आपको एक काम करना होता है कि आप जब चैनल स्टार्ट कर रहे हो तो आप अपने चैनल पर दोस्तों हमेशा अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने चैनल से रिलेटेड नाम जरूर लिखें अपने चैनल का। जैसे आप यहाँ पर देख पाएंगे नीचे यहाँ पर ये मैंने लिख रखा है, आप बिकम क्रिएटर को यूट्यूब चैनल पर ट्रस्ट करके वीडियो को देख सकते हैं, धन्यवाद। ये मैंने लिखा है और ये मैंने डिस्क्रिप्शन में चैनल का नाम लिखा है। पहला काम आपको ये करना है, अपने चैनल का नाम, अपने वीडियो, अपने चैनल का नाम अपने चैनल के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर लिखना है। उसके बाद सेकंड काम आपको करना है कि आप गूगल क्रोम ओपन करना। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद अपने आ, मतलब यूट्यूब स्टूडियो में आ जाना। जैसे कि अभी मैं आपको अपने यूट्यूब स्टूडियो में दिख पा रहा हूँ, यहाँ पर आप देख रहे हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पर आना। जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आता है सेटिंग का, सेटिंग पर क्लिक करना। उसके बाद चैनल का एक ऑप्शन आता है। इस चैनल के ऑप्शन पर आने के बाद यहाँ पर कीवर्ड लिखा हुआ है। यहाँ पर जो कीवर्ड लिखा हुआ है ये कीवर्ड आपको डालना है। यहाँ पर आपको अपने चैनल से रिलेटेड कीवर्ड डालना है। ये कीवर्ड आप जरूर डाल लेना। इस कीवर्ड को डालने के बाद एक काम आपको और करना होता है, अपलोड डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करें। अपलोड डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करने के बाद आपको अपने टाइटल में और अपने डिस्क्रिप्शन में बिकम क्रिएटर या जो भी आपके चैनल का नाम है वो जरूर लिख दीजिए। ये चीज़ें जब लिखते हो तो फिर आपका चैनल सबसे ऊपर टॉप पर आता है और ये चीज़ें हमेशा आपके डिस्क्रिप्शन में लिखी रहेंगी।
यहाँ पर टैग में भी आपको लिख देना है अपने चैनल के बारे में, बिकम क्रिएटर। यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ आपके सामने, ये मैंने लिख दिया बिकम क्रिएटर्स। यहाँ पर जैसे मैं लिखकर उसके बाद मैं नीचे सेव पर क्लिक कर दूंगा। ये मैंने सेव कर दिया है। अब ये काम करने के बाद दोस्तों आपको ऐसे ही अपने वीडियो के अंदर डालना है। जब भी आप कोई वीडियो अपलोड करें तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इस चीज़ को लिखें इसी तरीके से, जैसे कि अभी आपको मैं दिखाऊं, अपने वीडियो पर क्लिक करता हूं। इस वीडियो पर अगर मैं क्लिक करके एडिट वाले पे ऑप्शन पे लेकर चलूँ तो मैं दिखाऊं, इस वीडियो पर यहाँ पर एडिट पर क्लिक करता हूँ। एडिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि ऊपर टाइटल में भी मेरे चैनल का नाम लिखा हुआ है और डिस्क्रिप्शन में भी चैनल का नाम लिखा हुआ है, तो ये ज़रूरी चीज़ है। उसके बाद यहाँ पर क्वेरी मेरा देख सकते हैं कि मैंने डाल कितनी क्वेरी रखी है, योर क्वेरीज, काइन मास्टर कैसे हटाएं, काइन मास्टर से लोगो कैसे हटाएं, काइन मास्टर से लोगो कैसे हटाएं, डाउनलोड कैसे करें, वगैरह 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 सारी चीज़ें डाल रखी हैं, जो कि आपको हर वीडियो में अपनी डालनी होती है, राइट। ये काम आपको करना है अगर आपको apna channel search में लाना है। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for joining us.